तो फ्रेंड्स, आज मैं कंपेयर करने वाला हूँ Dimensity 7200 versus Dimensity 1300। ये जो कंपैरिजन मैं कर रहा हूँ ये एक फ़ैन डिमांडेड कंपैरिजन है, तो देखते हैं कि कौन सा प्रोसेसर होगा बेटर। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ बेसिक इन्फॉर्मेशन के साथ। Dimensity 7200 अनाउंस किया गया था फरवरी 2023 में एंड 1300 अनाउंस किया गया था मार्च 2022 में। दोनों ही प्रोसेसर अच्छे खासे लेटेस्ट प्रोसेसर हैं। वैसे 1300 थोड़ा पुराना है, लेकिन कंसिडर कर सकते हैं। बात कीजिए क्लास की, तो यहाँ पे 7200 मिड रेंज क्लास में आता है एंड 1300 फ्लैगशिप लेवल क्लास में आता है। मॉडल नंबर में यहाँ पे जो 7200 का मॉडल नंबर है MT6886 है एंड 1300 का मॉडल नंबर MT6893Z है। एंड TDP की बात करें तो यहाँ पे 7200 8 वाट के साथ देखने को मिलेगा, 1300 6 वाट के साथ देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं आर्किटेक्चर की, तो आर्किटेक्चर वाइज दोनों ही जो प्रोसेसर देखने को मिलेंगे वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर होंगे। 7200 में 2 कोर 2.8 गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक कॉर्टेक्स A715 देखने को मिलेगा, बाकी 6 कोर 2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक होंगे कॉर्टेक्स A510 देखने को मिलेंगे। वहीं पे बात की जाए Dimensity 1300 की, तो यहाँ पे first core 3 gigahertz clock Cortex A78, 3 core 2.6 gigahertz clock Cortex A78, 4 core 2 gigahertz पे क्लॉक रहेंगे कॉर्टेक्स A55। तो यहाँ पे अगर आप कंपेयर करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि 4 परफॉर्मेंस कोर दिए गए हैं Dimensity 1300 में। इसका मतलब परफॉर्मेंस भी Dimensity 1300 में ज़्यादा बेटर आएगी। एंड इसका जो परफॉर्मेंस वाला कोर है, क्लॉक है 3 गीगाहर्ट्ज़ पे, तो फ्रीक्वेंसी भी स्लाइटली से बेटर हो जाती है। अब बात की जाए यहाँ पे फ्रीक्वेंसी स्पीड की, तो फ्रीक्वेंसी में 7200 2800 मेगाहर्ट्ज़ के साथ रहेगा, वहीं पे 1300 3000 मेगाहर्ट्ज़ के साथ रहता है। तो थोड़ा सा फ़र्क है बट है। एंड यहाँ पे बात की जाए फैब्रिकेशन का, तो फैब्रिकेशन आपको पता है जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होता है उतना बेटर प्रोसेसर बनता रहता है वो। तो यहाँ पे 7200 4 nanometer TSMC based technology के साथ होगा एंड 1300 6 nanometer TSMC based technology के साथ होगा। 4 नैनोमीटर TSMC है वो एंड इधर 6 नैनोमीटर TSMC है। तो यहाँ पे आपको जो बैटरी इफिशियंसी देखने को मिलेगी वो 7200 में ज़्यादा बेटर होगी। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं ग्राफिक्स की, तो ग्राफिक्स वाइज 7200 मिलेगा Mali G610 MP4, इसका आर्किटेक्चर वॉल हॉल 3 है एंड 1300 मिलेगा Mali G77 MP9, इसका आर्किटेक्चर वॉल हॉल है। दोनों ही यहाँ पे जो GPU दिए गए हैं वो काफ़ी पावरफुल GPU है, लेकिन अगर एक विनर की बात की जाए तो माली G77 थोड़ा डोमिनेट करेगा। आगे मैं आपको gaming graphics and 3D benchmark बताऊंगा जिससे आपको आइडिया लगेगा। नेक्स्ट अब बात करते हैं यहाँ पे फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की, तो Dimensity 7200 1130 मेगाहर्ट्ज़ के साथ रहेगा एंड 1300 850 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक रहता है। फ्लॉप्स की बात की जाए मतलब floating point operation per second की, तो यहाँ पे जो 7200 है ये क्लोज करेगा 1000 के डाउन रहेगा और ऊपर भी जा सकते हैं, कोई डेटा इसका मिला नहीं। वहीं 1300 का 979 है, I think 979 से ये कम ही रहेगा 7200।
नेक्स्ट अब बात करते हैं मेमोरी की, तो मेमोरी टाइप सपोर्ट में यहाँ पे सपोर्ट मिलेगा सेवन टू डबल जीरो में L P D D R five का, जिसकी रैम फ्रिक्वेंसी 3200 मेगाहर्ट्ज़ की होगी, जबकि I Q Z seven pro में आपको देखने को मिला है L P D D R four X का रैम। यहाँ पे वन थ्री डबल जीरो में आपको L P D D R four X का मैक्सिमम रैम टाइप ही मिलेगा एंड इसकी रैम फ्रिक्वेंसी 2133 मेगाहर्ट्ज़ की रहेगी। वहीं पे बात करें स्टोरेज टाइप सपोर्ट की, तो seven two double zero U F S three point one का सपोर्ट करता है एंड सिमिलर ही 1300 भी यू एफ एस 3.1 का सपोर्ट करता है, but I Q Z seven pro में आपको थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं यहाँ पे गेमिंग ग्राफिक्स डेटा की, तो गेमिंग ग्राफिक्स डेटा का सेवन टू डबल जीरो मैंने वीवो वी ट्वेंटी सेवन से लिया है, आप आई क्यू जेड सेवन से भी ले सकते हैं। यहाँ पे बात की जाए Dimensity 1300 की, तो इसका डेटा मैंने one plus Nord two T से लिया है। यहाँ पे बात करें फ्री फायर की, तो 60 मैक्स आई दोनों ही प्रोसेसर के साथ मिल जाएगा। यहाँ पे पबजी मोबाइल की बात की तो 60 एच डी आर अल्ट्रा दोनों ही प्रोसेसर के साथ मिल जाएगा। एंड कॉल ऑफ ड्यूटी की बात की तो यहाँ पे 60 के साथ आपको सपोर्ट मिलेगा सेवन टू डबल जीरो में वेरी हाई के साथ वेरी हाई, वहीं पे 1300 में मिलेगा वेरी हाई के साथ मैक्स। नेक्स्ट अब बात करते हैं वीडियो कैप्चर की, तो वीडियो कैप्चर में दोनों ही प्रोसेसर फोर के कैपेबल प्रोसेसर हैं, बट एफ पी एस की बात की जाए तो 1300 बेटर रहेगा। इसमें 60 एफ पी एस का सपोर्ट आता है, वहीं पे जो प्लेबैक है ऐसे सिमिलर देखने को मिलेगा, इसमें फोर के सिक्सटी एफ पी एस के साथ Dimensity 1300 बेटर हो जाएगा। डिस्प्ले रेजोल्यूशन वाइज यहाँ पे सेवन टू डबल जीरो में nineteen twenty into one thousand two hundred pixels का डिस्प्ले मिलेगा एंड Dimensity 1300 में two thousand five hundred twenty into ten eighty pixels का मैक्सिमम डिस्प्ले सपोर्ट दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे एनपीयू की बात की तो N P U wise seven two double zero में MediaTek A P U six fifty का सपोर्ट आता है, वहीं वन थ्री डबल जीरो में MediaTek A P U three point zero का सपोर्ट आता है। कनेक्टिविटी में यहाँ पे देखा जाए तो दोनों ही प्रोसेसर फाइव जी सपोर्ट करते हैं। फोर जी में एल टी के ट्वेंटी वन एंड नाइनटीन का सपोर्ट मिलेगा, ब्लूटूथ 5.3 एंड 5.2 की टेक्नोलॉजी मिलेगी। वाईफाई की बात की जाए तो वाईफाई 6 एंड वाईफाई 6 का सपोर्ट मिलेगा। तो ओवरऑल कनेक्टिविटी की बात की तो Dimensity 7200 slightly better होगा बिकॉज में एल टी के ट्वेंटी वन मिलेगा एंड ब्लूटूथ 5.3 मिल जाएगा। बाकी आपको बैंड चेक करना पड़ेगा कि आपके स्मार्टफोन में कितने बैंड आ रहे हैं फाइव जी के। अब बात करते हैं बेंचमार्क स्कोर्स की। Geekbench की बात करें तो यहाँ पे सिंगल कोर परफॉर्मेंस में Dimensity 7200 का स्कोर 860 होगा, वहीं पे 1300 का स्कोर 943 होगा। एंड यहाँ पे मल्टी कोर परफॉर्मेंस की बात की जाए सेवन टू डबल जीरो का स्कोर 2300 होता है, वहीं पे 1300 का स्कोर 3178 होगा, जो कि काफ़ी हाई स्कोर है। वहीं पे अगर इसका सेवन टू डबल जीरो का ऑन सिक्स पे नंबर लिया जाए तो इसका स्कोर बढ़ के 2600 तक आ सकता है, बट 3100 तब पर भी काफ़ी बेटर नंबर है। एंड अब बात करते हैं Antutu Benchmark स्कोर की। Antutu Benchmark स्कोर में Dimensity का मैंने डेटा जो है वर्जन 10 से मुझे मिला, तो इसका स्कोर है seven lakh twenty eight thousand nine hundred and eleven. वहीं पे 1300 का जो डेटा है ये वर्जन 9 से मुझे मिला एंड आई थिंक ये वर्जन 10 पे ज़्यादा बेटर होगा, इसलिए मैंने इसका ग्राफ थोड़ा आगे रखा है। इसका स्कोर वर्जन 9 पे जो था वो सिक्स लाख ट्वेंटी थाउजेंड था एंड अगर इसे वर्जन 10 पे लिया जाए तो आई थिंक ये सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड और सेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड तक जाना चाहिए। नेक्स्ट अब बात करते हैं यहाँ पे थ्री डी बेंचमार्क स्कोर की, तो सेवन टू डबल जीरो का आता है four thousand one hundred and sixty eight, वहीं पे वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का four thousand three hundred and eighty six आएगा। स्लाइटली बेटर होता है थ्री डी बेंचमार्क में, बट अगर आप ओवरऑल परफॉर्मेंस देखेंगे तो माली जी सेवेंटी सेवन बेटर रहेगा, जो कि Dimensity 1300 में लग के आता है।
अब बताता हूँ कंक्लूजन कि कितना परफॉर्मेंस गैप देखने को मिलेगा आपको। सीपीयू परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए तो Dimensity seven two double zero fifty seven score करेगा and one three double zero sixty five score करेगा। गैप काफ़ी हाई है, मतलब परफॉर्मेंस आपको वन थ्री डबल जीरो में ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगी बिकॉज में फोर कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट के सपोर्ट मिलेगा, मतलब परफॉर्मेंस स्कोर इसमें ज़्यादा है। एंड यहाँ पे गेमिंग परफॉर्मेंस की ही बात की जाए तो यहाँ पे जो सेवन टू डबल जीरो है इसमें फिफ्टी फाइव स्कोर आता है, वहीं पे वन थ्री डबल जीरो में सिक्सटी थ्री स्कोर आता है, मतलब माली जी सेवेंटी सेवन ज़्यादा बेटर है गेमिंग के मामले में। एंड इन गेम ग्राफिक्स भी अगर आप देखेंगे तो कॉल ऑफ ड्यूटी में आपको थोड़ा बेटर देखने को मिलेगा। एंड अब बात करते हैं बैटरी लाइफ में, तो बैटरी लाइफ में देखिए four nanometer technology seven two double zero के पास है तो इसका बैटरी लाइफ बेटर होगा। इसमें नाइन्टी थ्री का स्कोर आता है एंड वन थ्री डबल जीरो में एटी फोर स्कोर आता है बिकॉज ये six nanometer T S M C based technology के साथ है। एंड यहाँ पे बात करें Tech Room स्कोर की, मतलब मेरे पर्सनल स्कोर की कि कौन सा प्रोसेसर मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। देखिए seven two double zero sixty three score करेगा, काफ़ी ज़बरदस्त प्रोसेसर है एंड फिफ्टी का प्लस जाएगा, इसका मतलब नॉर्मल के ऊपर ये चला गया। बाकी यहाँ पे one three double zero sixty seven score करेगा। परफॉर्मेंस के मामले में वन थ्री डबल जीरो काफ़ी बेटर रहेगा एंड परफॉर्मेंस का ही नंबर है जो कि वन थ्री डबल जीरो का काफ़ी बेटर बनाता है। वैसे अगर आपको इन दोनों प्रोसेसर में से कोई भी प्रोसेसर पसंद आया हो, बाई करने वाले हैं या फिर आप यूज़ कर रहे हैं तो ज़रूर बताइएगा ताकि और लोगों की भी हेल्प हो सके। वैसे अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा ताकि मेरी हेल्प हो। Thanks for watching.